बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने मंडल उपाध्यक्ष के आरोप लगाने पर किया थाना भैरवगढ़ का घेराव। अपनी बीमार मां को हॉस्पिटल नहीं ले जाने देने पर पुलिसकर्मियों से विवाद हुआ था। भैरवगढ़ थाने का बुधवार को भाजपा के कार्यकर्ताओं ने घेराव कर दिया। आरोप है कि भाजपा मंडल उपाध्यक्ष की मां की तबीयत खराब होने पर वह उन्हें लेकर अस्पताल जा रहा था। सिद्धवट से मंगलनाथ जाने वाले मार्ग पर पुलिस ने बैरिकेडिंग कर रास्ता रोक रखा था। मां की तबीयत के बारे में बताने के बाद भी पुलिसकर्मियों ने बैरिकेड नहीं खोले। पूर्व पार्षद से भी अभद्रता की गई। आधे घंटे बाद जब बैरिकेड हटाया गया तो रास्ते में उपाध्यक्ष की मां की मौत हो गई। इससे नाराज लोग थाने पहुंचे और ए एस आई और आरक्षक को निलंबित करने की मांग की। सी एस पी ने तत्काल आरक्षक को लाइन अटैच करने के आदेश जारी कर दिए। भाजपा के भैरवगढ़ मंडल उपाध्यक्ष प्रवीण चतुर्वेदी की मां की बुधवार को तबीयत खराब हो गई थी। इस पर वह मां को लेकर अस्पताल जा रहे थे। पुलिस ने लॉकडाउन के कारण सिद्धवट से मंगलनाथ जाने वाले मार्ग पर बैरिकेड लगा रखे थे। मौके पर तैनात आरक्षक आशीष पटेल को प्रवीण ने बताया था कि मां को लेकर अस्पताल जा रहा हूं, इसके बाद भी बैरिकेड्स नहीं हटाए। इस दौरान ए एस आई दारा सिंह चावड़ा भी मौके पर आ गए। बहस बढ़ने पर प्रवीण ने फोन लगाकर पूर्व पार्षद संजय कोरट को बुलाया था। आरोप है कि पुलिसकर्मियों ने पूर्व पार्षद के साथ भी अभद्रता की। आधे घंटे के बाद बैरिकेड हटाए गए थे। प्रवीण व उसका भाई मां को लेकर अस्पताल पहुंचा था, जहां चिकित्सक ने उसे मृत घोषित कर दिया। प्रवीण की मां का निधन होने की सूचना मिलने व पुलिसकर्मियों की अभद्रता की जानकारी लगने पर लोग काफी आक्रोशित हो गए थे। लोगों ने भैरवगढ़ थाने का घेराव कर दिया। लोगों ने ए एस आई दारा सिंह व आरक्षक आशीष पटेल को निलंबित करने की मांग की। सूचना मिलने पर C S P A R Negi भी मौके पर पहुंचे और लोगों को समझाइश दी। लोग कार्यवाही की मांग को लेकर अड़ गए। इस पर तत्काल आरक्षक आशीष पटेल को लाइन अटैच कर दिया गया। ए एस आई चावड़ा पर जांच के बाद कार्यवाही करने को कहा गया है।